जय हिंद दोस्तों, आप सभी को नमस्कार, प्रणाम, जय श्री राम, जय हनुमान। दोस्तों, आज मैं आपसे एक बहुत ही बेहतर और कॉमन बात शेयर करने का प्रयास कर रहा हूं। ध्यान से एक एक शब्द को सुनिएगा। मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे बोल रहा हूं कि अभी के समय में जितने भी लोगों से मिलना होता है और गहराई से उनसे जब चर्चाएं होती है, बातें होती हैं, तो अंदर से अनुभव होता है कि हर इंसान प्रत्यक्ष अथवा अप्रत्यक्ष रूप से आज दुखी है, क्लेश में है, कष्ट में। और पता है इसका सबसे बड़ा रीजन है कि हम अपनी स्थिति या परिस्थिति का जो भी दोष होता है वो दूसरे को ऊपर थोपना शुरू करते हैं कि मेरा इस स्थिति या परिस्थिति का जो कारण है वो वो व्यक्ति है। ये मैं अपने एक्सपीरियंस के आधार पे कर रहा हूं। जिस दिन आप खुद में गलती ढूंढना शुरू कर दिए और खुद को ही सुधारना शुरू कर दिए, खुद से ही लड़ना शुरू कर दिए, उसी दिन से जीवन के सारे कष्ट, सारे परेशानी दूर होते जाएंगे। ये मैं अपना एक्सपीरियंस के आधार पे कह रहा हूं। एक बात तो आप दिमाग में एकदम छाप लीजिए कि दुनिया का कोई इंसान, आपके दोस्त हैं, आपके पड़ोसी हैं, आपके परिवार हैं, या कितना भी नजदीकी रिलेशनशिप, यदि आपसे प्यार करते हैं तहे दिल से, तो आपके कुछ कमजोरियां, कुछ कमियां, कुछ दोष उसको इग्नोर करेंगे और वो आपसे हमेशा प्यार करेंगे। और जो व्यक्ति चाहे वो कितना भी नजदीकी हो या दूर का रिश्ता हो, आपसे ईर्ष्या या नफरत करता है, तो आप कितना भी बेहतर कर लीजिए अपने जीवन में खुद के लिए या उनके लिए, वो आपसे हमेशा ईर्ष्या और नफरत ही करेंगे। इसलिए दूसरे को खुश करने के चक्कर में दूसरे से उम्मीद लगा के और फिर परिस्थिति जब जीवन में आए तो उसके लिए दूसरे को दोष देना, ये हमारी कमजोरी है। इसलिए खुद को दोष दीजिए और खुद में ही सुधारिए और खुद से ही लड़ना शुरू करिए और खुद के लिए ही लड़िए। इस पर हमारे महान कवि एक हैं सतीश शर्मा सृजन जी ने बहुत ही बेहतरीन कविता लिखा है, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं। ये कविता जो आपके जीवन में एक नया मोड़ लाएगा और आपको खुद से ही लड़ने के लिए प्रेरित करेगा, खुद के अंदर सुधार करने के लिए प्रेरित करेगा। तो सतीश शर्मा सृजन जी कहते हैं, मैं खुद से खुद ही लड़ता हूं, मैं खुद से खुद ही लड़ता हूं। कहते हैं, औरों से कैसे रार करूं, नहीं फुर्सत कब तकरार करूं, औरों में ना कभी पड़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं। आगे कहते हैं कि जीवन है स्वयं विरोध बड़ा, जीवन है स्वयं विरोध बड़ा, हर मोड़ पर बन अवरोध खड़ा, चलते जाना अनुमान किया, जय पाने को जिद ठान लिया, पथ के कांटे खुद कढ़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं। आगे कहते हैं, पतवार चलाते रहना है, विपरीत धार को सहना है। जीवन में बहुत सारी विपरीत परिस्थितियां आएंगी, लेकिन फिर भी आगे बढ़ते रहना है। पतवार चलाते रहना है, विपरीत धार को सहना है, अनवरत बस चलते जाना है, जीवन का यही पैमाना है।
अब रुकता नहीं, बस बढ़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं, मैं खुद ही खुद से लड़ता हूं। तो खुद से ही लड़िए, खुद के अंदर सुधार करिए, जीवन में सुधार आएगा और जीवन में आप सफलताओं को प्राप्त करिएगा। और जितने भी मानसिक परेशानी हो या आर्थिक परेशानी हो, सब दूर हो जाएगा। बस निरंतर कर्म करिए और खुद के अंदर ही सुधार लाते जाइए। जय श्री राम।